दोस्तों, स्वागत है आपका इस चैनल में। आज हम देखने वाले हैं चांस। इंग्लिश का जो शब्द है चांस, इसके उपयोग से हम अलग अलग सेंटेंस किस प्रकार बना सकते हैं, ये आज हम यहाँ पे कई एग्जाम्पल्स आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चांस, तो दोस्तों चांस का मतलब क्या होता है? इसका हिंदी में मतलब होता है अवसर। अवसर मतलब मौका, अवसर या फिर मौका। तो इस चांस, इस शब्द से हम अलग अलग सेंटेंसेस इंग्लिश में अभी बनाने वाले हैं। कृपया मुझे एक मौका दे, कृपया मुझे एक मौका दे। तो आपने देखा होगा कि आपको या आपके दोस्तों को किसी को भी इस सेंटेंस का उपयोग हमेशा डेली लाइफ में करना पड़ता है। तो ऐसे ही सेंटेंसेस हमने इस वीडियो में बनाने की कोशिश की है। तो अगर आपको इस प्रकार अगर किसी को बोलना होगा तो आपको इंग्लिश में आपको बोलना होगा, please give me one chance. Please give me one chance मतलब कृपया मुझे एक मौका दे। मैं बस यही चाहता हूं कि मुझे अपनी बात कहने का मौका मिले। मैं बस यही चाहता हूं कि मुझे अपनी बात कहने का मौका मिले। अगर इस प्रकार आप किसी को बोलना चाहते हो तो आपको बोलना होगा, All I want is a chance to speak my piece. All I want is a chance to speak my piece. मतलब मैं बस यही चाहता हूं कि मुझे अपनी बात कहने का मौका मिले। मैं तुम्हें आखिरी मौका दूंगा। मैं तुम्हें आखिरी मौका दूंगा। अगर इस प्रकार आप किसी को बोलना चाहते हो तो आपको इंग्लिश में बोलना होगा, I will give you last chance. I will give you last chance मतलब मैं तुम्हें आखिरी मौका दूंगा। आपको अगले मौके का इंतजार करना होगा। आपको अगले मौके का इंतजार करना होगा। अगर इस प्रकार आप सामने वाले से कहना चाहते हो तो आपको बोलना होगा, you have to wait for next chance. You have to wait for next chance मतलब आपको अगले मौके का इंतजार करना होगा। उसके पास वास्तव में जीतने का कोई मौका नहीं था। उसके पास वास्तव में जीतने का कोई मौका नहीं था। She really did not had any chance to win. She really did not had any chance to win मतलब उसके पास वास्तव में जीतने का कोई मौका नहीं था।
उस नौकरी में शारीरिक नुकसान की संभावना बहुत अधिक थी। उस नौकरी में शारीरिक नुकसान की संभावना बहुत अधिक थी। इंग्लिश में कुछ इस प्रकार आएगा। In that job the chance for physical harm was too great. In that job the chance for physical harm was too great. मतलब उस नौकरी में शारीरिक नुकसान की संभावना बहुत अधिक थी। कम से कम हमारे पास शुरुआत करने का मौका है। कम से कम हमारे पास शुरुआत करने का मौका है। At least we have a chance to start over. At least we have a chance to start over. मतलब कम से कम हमारे पास शुरुआत करने का मौका है। शायद हमें उसे दूसरा मौका देना चाहिए। शायद हमें उसे दूसरा मौका देना चाहिए। अगर इस प्रकार आप किसी को बोलना चाहते हो तो आप इंग्लिश में बोलोगे, maybe we should give him a second chance. Maybe we should give him a second chance. मतलब शायद हमें उसे दूसरा मौका देना चाहिए। क्या मुझे आपकी बाइक चलाने का मौका मिल सकता है? क्या मुझे आपकी बाइक चलाने का मौका मिल सकता है? अगर ऐसा आप पूछना चाहते हो सामने वाले को तो आप कुछ इस प्रकार पूछोगे, Can I get a chance to drive your bike? Can I get a chance to drive your bike? क्या मुझे आपकी बाइक चलाने का मौका मिल सकता है? तो दोस्तों ये थे कुछ सेंटेंसेस जो आप डेली लाइफ में यूज़ करने वाले हैं और आपको आगे भी ज़रूरत पड़ेगी इसकी। आप लिखने की प्रैक्टिस करिए, आप सुनने की प्रैक्टिस करिए और आप बोलने की भी प्रैक्टिस हमारा चैनल देखकर आप ये प्रैक्टिस घर बैठे कर सकते हो। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you and take care.